हेलो एवरीबॉडी, जैसा कि हम लोग जो है Transfer of Property Act को कवर कर चुके हैं, तो हम लोग जो है आज एक ही वीडियो में easement act 1882 को कवर करेंगे और जितने भी इम्पोर्टेंट सेक्शन है उसको कवर करेंगे और वो भी डायग्राम के माध्यम से। आपको 10 वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, मेरी वीडियो को ईयरफोन लगाकर आप जो है ध्यान से देखेंगे तो सारी easement act जो है कवर हो जाएगी और वो भी डायग्राम के माध्यम से, ताकि आपको समझने में आसानी हो। और easement act के अंतर्गत हम लोग बहुत सारी चीज़ों को समझेंगे, जैसे कि dominant property, servant property and essential elements of easement, types of easement and licence भी हमारा एक इम्पॉर्टेंट सेक्शन हो जाता है 52, एंड एग्जिटेशन भी हम लोग पढ़ेंगे ऑफ ईजमेंट। तो ये हमारा लास्ट टॉपिक है। तो चलते हैं हम लोग टॉपिक की ओर। टॉपिक है हमारा easement act. आपको पता है कि जैसे कि हमारा Transfer of Property Act जो है 1882 को लागू किया गया था, बनाया गया था, उसी प्रकार easement act भी 1882 को ही बनाया गया था। एंड इसकी ओरिजिन जो है फ्रेंच कॉमन लॉ इंग्लैंड में की गई थी और ये इंडिया में 1 जुलाई 1882 को स्टार्ट किया गया था। एंड सेक्शन इसमें जो है 64 है। इतना अंदर तक कोई नहीं जाता है। आपको पता है कि सारे लोग जो है डेफिनेशन बता देते हैं, टाइप्स बता देते हैं, लेकिन हर लोग जो है हर चीज़ नहीं बता पाता है। तो आपको एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट पॉइंट को भी मैं डिस्कशन कराते जाऊँगी। एंड चैप्टर इसमें 6 है। यहाँ पर मैं बता दूँ कि जैसे जैसे लोगों ने विकास किया, डेवलप किया, वैसे वैसे लोगों को पता चलने लगा कि हमारे राइट्स क्या होते हैं, हमारी कानून क्या होती है, हमारे जीने का तरीका क्या होता है, हमारा जीने का ढंग क्या होता है। पहले क्या था कि इंग्लैंड में ये लॉ चलती थी, लेकिन इंग्लैंड से भारत आ गया। और भारत कब आया? 1882 को भारत में ये एक्ट लागू कर दिया गया। अब यहाँ पर चलते हैं हम लोग डायग्राम की तरफ। यहाँ पर डायग्राम देख रहे होंगे कि बहुत ही सुंदर डायग्राम बनाया गया है। जैसे कि ये डायग्राम है, ये रोड है, रोड जा रही है और आपको पता है कि रोड जो है पब्लिक रोड होती है, इसमें सभी लोगों का जाने का अधिकार होता है। आप देख रहे होंगे कि बिल्डिंग लगी है, ट्रीज है, सारे चीज़ हैं। ओके, अब यहाँ पर ये दो बड़े बड़े बिल्डिंग है। अब दो बड़े बड़े बिल्डिंग के बीच में एक बड़ी लैंड होती है और लैंड के पीछे जो है ए व्यक्ति का ज़मीन होता है, ए व्यक्ति का ज़मीन होता है। ओके, और ए व्यक्ति अपना घर जो है पीछे बना लिया होता है। ओके, ए व्यक्ति जो है अपना पीछे घर बना लिया होता है। अब आगे जो है, जो हम कह सकते हैं आगे लैंड जो है बी जो है खरीद लेता है, आगे लैंड जो है बी खरीद लेता है। अब अगर बी जो है अपना हाउस बनाएगा, ओके, अगर बी जो है अपना हाउस बनाएगा तो ये ज़मीन जो है कैप्चर हो जाएगी। तो फिर ए व्यक्ति जो है इधर कैसे आ पाएगा रोड पर, इधर कैसे आ पाएगा रोड पर? अब यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर टर्निंग पॉइंट आता है। अब इसे रोड पर आने के लिए इसे जगह देना होगा, इसे जगह देना होगा। ओके, जगह क्यों देना होगा? अब आप सोच रहे हो क्यों दूँ जगह भाई, मैंने इसे बहुत ही हो सकता है कि 1 करोड़ रुपए में ख़रीदा हो, 2 करोड़ में ख़रीदा हो लैंड, लेकिन फिर भी इसे ए व्यक्ति को जगह देना होगा आने के लिए, क्योंकि इसका ये राइट है। यही होता है easement act, यही होता है ईजमेंट मीन्स यही, इसमें यही चीज़ बोला गया है कि जो व्यक्ति जो है, जैसे कि बी जो है ओनर है, लेकिन फिर भी उसे क्या करना है कि उस दूसरे व्यक्ति को बेनिफिशरी उपयोग के लिए, यूज़ के लिए उसे देना होगा। और या तो फिर ये भी हो सकता है कि कोई बात करने या करते रहने के लिए या किसी बात को रोकने के लिए भी, ओके, या रोके रहने के लिए भी ये easement act बनाई गई है। ओके, अब हम लोग डेफिनेशन जो है आप बेयर एक्ट से पढ़ लेंगे, मैंने आपको यहाँ तक समझा दी। तो अब यहाँ पर बात आती है कि जैसे कि डोमिनेंट ओनर कौन होता है एंड सर्विएंट ओनर कौन होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये व्यक्ति जो है, ये व्यक्ति को क्या हुआ, बेनिफिशरी यूज के लिए क्या मिला, ज़मीन मिला, तो ये हो जाएगा डोमिनेंट ओनर। ओके, एंड ये सर्विएंट ओनर कौन हुआ, जो व्यक्ति जो है इस लैंड का ओनर है, ये लैंड का ओनर कौन है, बी है, तो ये हो जाएगा सर्वेंट ओनर। ओके, ये व्यक्ति हो जाएगा सर्वेंट ओनर, क्योंकि इसने क्या किया, इसने जो है दूसरे व्यक्ति को लाइबिलिटी इम्पोज किया कि हाँ भाई तुम जो हो इस रास्ते का उपयोग करके तुम जो हो रोड पर जा सकते हो। जैसे कि माना कि इसकी 10 फीट की ज़मीन है, ओके, 10 फीट की ज़मीन है, तो 4 फीट या 3 फीट जितने में वो व्यक्ति जो है आ जाए उतना उसको जगह देना पड़ेगा। ओके, जगह देना पड़ेगा, यही आपका हो जाता है ईजमेंट। ओके, यहाँ तक क्लियर है। अब यहाँ पर चलते हैं dominant property and servient property कौन सी होती है। डोमिनेंट प्रॉपर्टी वही जो बेनिफिशरी उपयोग के लिए क्लेम कर रहा है, एंड सर्विएंट प्रॉपर्टी वही जो किसी भी व्यक्ति को लाभ दे रहा है, बेनिफिशरी दे रहा है, यूज के लिए दे रहा है प्रॉपर्टी। अब यहाँ पर जैसे कि ईजमेंट का अब हम लोग थोड़ा सा डेफिनेशन समझ लेते हैं। आप जो है बेयर एक्ट खोल लेंगे, An easement is a right which the owner or occupier of certain land possess as such for the beneficial enjoyment of that land to do and continue to do something. यहाँ पर बोला है कि बेनिफिशियरी इंजॉयमेंट के लिए उसे जो है क्या देना होगा, जो पोजीशन है उसको देना होगा, या फिर कोई चीज़ को करने या ना करने के लिए यहाँ पर उपयोग किया जाता है, वो होता है आपका ईजमेंट। अब यहाँ पर फॉर एग्जांपल क्या हो सकती है, राइट ऑफ वे, ये आपका राइट ऑफ वे हो गया। And right of sunlight, of course right of sunlight, अगर यहाँ पे सन है तो आपको सनलाइट लेने का भी राइट्स है। And right to discharge rain water, okay. अब जैसे कि अब इसे जैसे कि इसकी छत पे बहुत सारे पानी जमा हो रही है तो इसे बाहर नाली में निकालना है, तो आपको डिस्चार्ज करने के लिए भी आपको जगह देना पड़ेगा। ओके, ये आपका हो जाता है, आपका एग्जाम्पल हो जाता है। अब यहाँ पर दो पॉइंट निकल के आते हैं। दो पॉइंट है आपका dominant heritage and servient heritage, जिसे हम लोग हिंदी में, आगे मैं बढ़ा देती हूँ कॉपी ताकि आपको समझ में आए। हिंदी में हम लोग इसे अधिष्ठायी संपत्ति कहते हैं या फिर हेरिटेज कहते हैं। और सेकंड जो पॉइंट आ जाता है हिंदी में हम लोग इसे अनुसेवी कहते हैं। अब यहाँ पर डोमिनेंट हेरिटेज क्या होती है, the land for the beneficial enjoyment of which the right exist is called the dominant heritage. यहाँ पर क्या हुआ कि जिसे जो है क्या किया जा रहा है, इंजॉयमेंट, बेनिफिशियल इंजॉयमेंट के लिए लैंड दिया जा रहा है। तो कौन बेनिफिशियरी इंजॉयमेंट कर रहा है, ये ए व्यक्ति, तो ये क्या हो जाएगा, डोमिनेंट हेरिटेज हो जाएगा। एंड सर्विएंट हेरिटेज कौन हुआ, land on which the liability is imposed is called the servient heritage and the owner और occupier there of the servient. यहाँ पर देखिए, ये जो व्यक्ति जो है, बी जो व्यक्ति है, ये जो क्या है, ये है आपका ओनर, ओनर है एंड ऑक्यूपायर है, लेकिन फिर भी लाइबिलिटी किसको इम्पोज कर रहा है, डोमिनेंट को इम्पोज कर रहा है, तो ये आपका सर्विएंट हेरिटेज हो गया। अब इसेंशियल एलिमेंट्स को हम लोग समझ लेते हैं। यहाँ देखिए, essential elements of easement, dominant and servient heritage. यहाँ मैंने आपको बता दी कि डोमिनेंट एंड सर्विएंट हेरिटेज क्या होती है। एंड अब हम लोग चलते हैं कि आपका सेपरेट ओनर, सेपरेट ओनर आपको पता है कि सेपरेट ओनर्स कौन होते हैं। बेनिफिशियल इंजॉयमेंट, ऑफकोर्स जो है डोमिनेंट ओनर को बेनिफिशियल इंजॉयमेंट के लिए दिया जा रहा है कोई भी लैंड। ओके, अब ऐसा नहीं कि कोई गलत काम करने के लिए दिया जाए राइट ऑफ वे, तो इस तरीके का जो है ईजमेंट नहीं हो सकता है। बेनिफिशियल इंजॉयमेंट के लिए कोई भी चीज़ों को दिया जा रहा है तो वो ही आपका ईजमेंट होगा। और ईजमेंट किस तरीके से हो सकता है, एक्सप्रेस एंड इम्प्लाइड तौर पे, एंड पॉजिटिव और निगेटिव। और फिफ्थ जो इसेंशियल एलिमेंट्स है, Licence can not be transferred. यहाँ पर जैसे कि ये जो है आप जो है इसको आप किसी को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते हो कि जैसे तुम जो हो तुम्हें जो है रास्ता दे दिया गया है तो अब तुम दूसरे को जाके दे दो, इस तरीके से नहीं किया जा सकता है। तो अब अभी हम लोग ने easement act के बारे में जान लिया, इसेंशियल एलिमेंट्स के बारे में जान लिया। अब चलते हैं हम लोग, ये जो आपका easement act है सेक्शन 4 में डिफाइन किया गया है। कहाँ डिफाइन किया गया है? सेक्शन 4 में। एंड सेक्शन 5 में क्या डिफाइन किया गया है? Types of easement. Okay, यहाँ देखिए अब हम लोग समझेंगे types of easement. Types of easement में सबसे पहला जो जैसे चार तरीके से ईजमेंट हो जाते हैं सेक्शन 5 में। सेक्शन 5 इसे नोट कर लीजिएगा आप। सेक्शन 5 में चार प्रकार का ईजमेंट हो जाता है। कंटिन्यूअस ईजमेंट, जिसमें क्या है कि कोई भी व्यक्ति का एक ऐसा अधिकार होता है, ध्यान से समझिएगा तभी आपको समझ में आएगा। कोई भी व्यक्ति जो है एक ऐसा अधिकार होता है जो किसी के मीन्स की इंटरवेंशन मीन्स की हस्तक्षेप के बिना भी किया जा सकता है। यह एक क्या है कि यह एक कंटिन्यूअस ईजमेंट होता है। फॉर एग्जांपल ये आपका बृजमोहन वर्सेस हजारीलाल AIR 1936 के केस में बताया गया है कि जैसे कि A B and C का घर है रोड के ऊपर, ओके, रोड के ऊपर घर है, तो ए के घर से अगर नाली निकल रही है तो वो बी के रास्ते होते हुए, बी के सी के रास्ते होते हुए ही बड़ी नदी में जाके पास करेगी। तो यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर आप जो है मना नहीं कर सकते हो, बी जो है मना नहीं कर सकता है या सी जो है मना नहीं कर सकता है कि तुम मेरे यहाँ से नाली मत निकालो, तुम मेरे यहाँ से नाली को मत बहने दो। तो ये आपका कंटिन्यूअस ईजमेंट हो जाता है, ये आपका इस केस के अंतर्गत बताया गया है। एंड सनलाइट जो होती है, आपको पता है कि सनलाइट जो है हर एक लोगों का राइट्स होता है। तो आप जो है किसी के ऊपर सनलाइट जा रही है, किसी की छत के ऊपर सनलाइट जा रही है, तो आप जो है अपने यहाँ से रोक नहीं सकते हो। ओके, एंड यहाँ पर जैसे कि आपके पड़ोसी के द्वारा जैसे रुकावट डाले बिना कोई भी विंडो से प्रकाश पाने का भी अधिकार जो है आपका जो है कंटिन्यूअस अधिकार हो जाता है। यहाँ पर क्लियर है आपको। एंड सेकंड पॉइंट हो जाता है डिसकंटिन्यूअस ईजमेंट। डिसकंटिन्यूअस ईजमेंट क्या होती है? ये आपका राइट ऑफ वे हो जाता है। राइट ऑफ वे के अंतर्गत जैसे कि आप जो है ये व्यक्ति है, ये व्यक्ति का घर है, ओके, ये व्यक्ति का घर है। अब यहाँ पे सड़क जा रही है, सड़क जा रही है, तो ऑफकोर्स ये जो है जो रोड है इसका उपयोग करेगा। अब ये जो व्यक्ति है ये मना नहीं करेगा कि तुम जो हो इस रोड जो है ये मेरा है, तुम जो हो इस रोड को इस्तेमाल मत करो, यूज़ मत करो। तो ये राइट ऑफ वे जो है आपका डिसकंटिन्यूअस ईजमेंट हो जाता है। ओके, डिसकंटिन्यूअस ईजमेंट हो जाता है कि मीन्स की जो है मनुष्य के कार्य की आवश्यकता होती है, यह एक ऐसा अधिकार है, राइट्स है जो कि बिना इंटरवेंशन के व्यक्ति कि व्यक्ति जो है कर सकता है। ये आपका डिसकंटिन्यूअस ईजमेंट हो जाता है। एंड अपियरेंट ईजमेंट क्या होती है, ये आपका थर्ड ईजमेंट है। For example third easement को बताया गया है अपियरेंट ईजमेंट, जिसे हम लोग हिंदी में अगर हम कहें तो प्रत्यक्ष सुखाधिकार हम कह सकते हैं। अब इसे हम लोग एग्जाम्पल के Through समझते हैं। जैसे कि ये आप जान रहे हो कि जो गांव होते हैं उसमें क्या है कि खेत होता है, खेत में मेड़ बनी होती है, मेड़ बनी होती है। अब जैसे कि ए जो है A B C D, C D का खेत है, ओके। अब ए जो है, ए और डी भाई भाई हैं, ए और डी भाई भाई हैं। तो अब ए के यहाँ पे मोटर पंप लगा हुआ है, मोटर पंप लगा हुआ है। अब डी को डी के खेत में पहुँचाना है, डी के खेत में पहुँचाना है। तो अब जो है कैसे जाएगा, अब इधर जो है बहुत सारी जंगल है, पहाड़ है, इधर भी पहाड़ है, जंगल है, जंगल है। तो अब जो है इसे डी के खेत में लेके जाना है मोटर पंप का जो पानी है वो। तो बी सी से होते हुए डी के खेत में जाएगा, ओके। ए की जो मोटर पंप से पानी है बी सी के खेत से होते हुए जाएगा डी के पास। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये आपका अपियरेंट ईजमेंट हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर ये जो कहा जाए कि जिसका अस्तित्व जो है किसी अस्थाई चिन्ह से ये हो जाता है, अस्थाई चिन्ह से जिसे हम कह सकते हैं कि प्रयोग में होता है। जैसे कि आप समझ रहे हो कि ये आपका जो है एक तरीके का मार्क है कि हाँ ये मेरे एक खेत से दूसरे खेत में पानी ले जाने का हमारा राइट्स हो जाता है। तो इस तरीके की ईजमेंट को हम लोग अपियरेंट ईजमेंट कहते हैं, ओके। सिर्फ इसमें यही एक एग्जाम्पल नहीं हो जाता है, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हो जाते हैं, जैसे कि खिड़कियां हो जाते हैं, दरवाज़ा हो जाता है, रोशनदान हो जाती है, नाली हो जाते हैं, ये सब जो है स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं। तो जैसे कि नाली के द्वारा पानी बाहर निकालने का अधिकार हो जाता है किसी दूसरे की भूमि से, तो ये सब अपियरेंट ईजमेंट हो जाता है। नॉन अपियरेंट ईजमेंट क्या होती है? फोर्थ जो आपका टाइप्स है नॉन अपियरेंट ईजमेंट। जैसे कि यहाँ पर फॉर एग्जांपल ए की लैंड है, ए की लैंड है एंड बी की लैंड है। अब बी ये नहीं बोलेगा कि मैं ए की लैंड में जाके अपना घर बना दूँ, या फिर ए ये नहीं बोलेगा कि मैं बी के लैंड में अपना घर बना दूँ। ये एक तरीके का ईजमेंट हो जाता है, ये एक तरीके का सुखाधिकार है, तो हम इस तरीके का उपयोग कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है। तो ये आपका नॉन अपियरेंट ईजमेंट हो जाता है कि मीन्स का आपका जो घर है, आपका जो लैंड है, तो आप उसी में बनाओ। आपको जो है बेनिफिशियरी इंजॉयमेंट के लिए दिया जा रहा है ये एक्ट या फिर ये ईजमेंट जो है। ऐसा नहीं कि आप जो है लड़ाई झगड़ा क्रिएट करके और दूसरे के लैंड में ही जाके अपना घर बनाने लग जाए या फिर अपना जो भी कार्य है कि अपना करने लग जाए, तो इस तरीके का ईजमेंट नहीं होता है। ओके, तो यहाँ पर यही चीज़ बोला है कि जो व्यक्ति का लैंड है वो वही व्यक्ति उपयोग करेगा एंड जो व्यक्ति की घर है वो वही व्यक्ति उपयोग करेगा। जब ऐसी कंडीशन हो जाती है कि कोई भी व्यक्ति को रास्ता नहीं दिख रहा होता है तो उस कंडीशन में व्यक्ति को ईजमेंट के राइट्स होते हैं, वो भी बेनिफिशियल इंजॉयमेंट के लिए। ओके, यहाँ तक क्लियर है। ये आपका टाइप्स ऑफ ईजमेंट हो गया। अब हम लोग चलेंगे सेक्शन 4 में, सेक्शन 5 में इसको डिफाइन किया गया है। किस में डिफाइन किया गया है? सेक्शन 5 में। Okay, and types of easement को अब हम लोग चलते हैं licence. licence को बताया गया है सेक्शन 52 में। ओके, licence क्या होता है? नाम से ही पता चल रहा है कि किसी चीज़ का हमको अनुज्ञप्ति, जिसे हम लोग हिंदी में कहते हैं, किसी चीज़ के licence मिलना। अब हम लोग इसको थोड़ा हम लोग बेयर एक्ट के जितनी डेफिनेशन है उससे हम लोग समझते हैं, इसके बाद हम लोग डीपली चलेंगे। Okay, where one person grants to another और to a definite number of other person a right to do continue to do in or upon immovable property of the grantor something which would in the absence of such rights to be unlawful and such right does not amount to an easement or an interest in the property, the right is called a license. यहाँ पर बोला गया है कि licence जो है एक व्यक्ति के द्वारा दूसरे व्यक्ति को या फिर निश्चित संख्या में अन्य व्यक्ति को प्रदान किया जाता है। ओके, जैसे कि हम जो है किसी व्यक्ति के पास जैसे गन रखता है, अगर विदाउट licence अगर आप गन रखते हैं अपने पास तो ये क्या हो जाएगा, आपका इलीगल हो जाएगा। तो licence किस लिए दिया जाता है? ताकि जो है आप जो है किसी भी चीज़ को आप जो है एक तरीके से क्या कहा जाए कि किसी भी चीज़ को आप जो है यूज कर सके, किसी भी चीज़ को आप जो है एक तरीके से लॉफुली यूज कर सके। नहीं तो आप जो है विदाउट licence के कोई भी गन को यूज करते हैं तो ये आपका इलीगल हो जाएगा। क्या होगा? इलीगल हो जाएगा। एंड अगर हम बात करें तो licence जो है इंडिविजुअल राइट है, इंडिविजुअल राइट है, एक व्यक्तिगत अधिकार है। ऐसा नहीं कर सकते हैं कि तुम्हें मिल गया licence तो जाके तुम दूसरे को दे दो। ओके, एंड इसमें टू पार्टीज़ होते हैं, एक टू पार्टीज होते हैं ऑफकोर्स, जो व्यक्ति है वो जिसे मिल रहा है वो और जो दे रहा है वो। Licence is grant express और इम्प्लाइड, या तो आपको एक्सप्रेस तौर पे आपको मिलेगा या फिर इम्प्लाइड तौर पे मिलेगा। एंड not transferable है, मीन्स आप जो है किसी भी व्यक्ति को नहीं जाके ट्रांसफ़र कर सकते हो। Licence is not easement, ये जो है ईजमेंट नहीं है। licence क्या है? ईजमेंट नहीं है। ओके, एंड यहाँ तक क्लियर है आपको। एंड बहुत सारे चीज़ें बताई गई है, लेकिन वीडियो जो है बहुत ही लंबा खिंच जाएगा। यहाँ पर licence जो है किसी कार्य को करने या करते रहने की अनुमति है। अगर कोई भी इसके अभाव में कोई भी कार्य किया जाता है तो वो इलीगल हो जाता है। एंड यह जो है ईजमेंट नहीं है, यह इंडिविजुअल राइट होता है। एंड ये ट्रांसफरेबल नहीं है, ये किसी की संपत्ति में जो है इंटरेस्ट क्रिएट नहीं करता है। एंड ये जो है इम्प्लाइड एंड एक्सप्रेस होती है। यहाँ तक क्लियर है। licence हम लोग ने पढ़ लिया, बहुत ही आसान थी, सेक्शन 52। अब हम लोग चलते हैं रिवोकेशन ऑफ licence. ओके, ये सेक्शन जो है 60, 61 एंड 62 में डिस्कशन किया गया है। एक्सटिंक्शन ऑफ ईजमेंट, ये जो है बहुत सारे सेक्शंस में डिफाइन किए गए हैं। अब जो है जैसे कि मुझे जो है ईजमेंट के राइट्स मिल जाते हैं, अब मैं उसे कैसे समाप्त कर सकती हूँ या फिर कैसे उसे मैं विखंडन कर सकती हूँ, या फिर हिंदी में कह सकते हैं निर्वापन कर सकती हूँ, या फिर एक्सटिंक्शन कर सकती हूँ। ओके, तो जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट जो पॉइंट है, यहाँ मैं आपको देखिए बहुत ही सुंदर सुंदर डायग्राम बनाई हूँ, डायग्राम के माध्यम से भी हम लोग समझते चलेंगे। जैसे कि आप जो है ये मत देखिएगा कि मैम जो है इंग्लिश में लिखी है तो मुझे समझ में नहीं आएगा, मैं आपको बहुत ही अच्छे तरीके से हिंदी में समझा समझा के आपको समझाऊंगी। ऑपरेशन ऑफ लॉ मीन्स कि यहाँ पर विधि के द्वारा, विधि मीन्स लॉ के द्वारा भी ईजमेंट का जो है एक्सटिंक्शन किया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल सेक्शन 37 में क्या बताया गया है, Extinction by dissolution of rights of servient owner, section 37 में। 37 पे क्या बताया गया है कि जैसे कि जो आपका सर्विएंट ओनर है उसके अधिकार के द्वारा विघटन किया जा सकता है। जैसे कि हम लोग जो है easement act पढ़ रहे थे तो यहाँ पर आप देखेंगे, जैसे कि मैं आपको डायग्राम के पास ले चलती हूँ, जो ये सर्विएंट ओनर है by operation of law easement को क्या कर सकता है, समाप्त कर सकता है। ओके, समाप्त कर सकता है, ये आपका सेक्शन 37 में बोला है। ओके, यहाँ पर अब हम लोग चलते हैं जो सेकंड पॉइंट आ जाता है रिवोकेशन। ऑपरेशन ऑफ लॉ के अंतर्गत सेकंड पॉइंट आता है, ये आपका extinction of expiration of limited period और हैपनिंग और सॉरी ऑफ डिजोल्विंग कंडीशन। यहाँ पर कंडीशन दी हुई थी, जैसे किसी भी व्यक्ति को क्या कंडीशन दिया गया था, यहाँ ध्यान से देखिएगा, यहाँ मैं एग्जांपल देती हूँ। एक व्यक्ति को जो है यहाँ पर ईजमेंट के अंतर्गत उसको अधिकार दिया गया था कि हाँ तुम जो हो इसको जो है उपयोग कर सकते हो। बट क्या होती है कि जैसे कि उसको बोला था कि हाँ तुम जो है इसे हाउस के रूप में ही उपयोग करोगे, हाउस के रूप में ही यूज़ करोगे, लेकिन क्या होती है हाउस के रूप में यूज़ ना करके वो जो है क्या करता है कि व्यावसायिक कार्य मीन्स कि आपका जो है आपका बिजनेस के लिए इस जो है लैंड का उपयोग किया जाता है या फिर हम कह सकते हैं हाउस का उपयोग किया जाता है, तो इस तरीके से भी आप जो है एक्सपायरेशन कर सकते हैं या फिर डिजॉल्विंग कर सकते हैं, क्योंकि उसने क्या किया कि जो कंडीशन दिया गया था उसको एक्सपायर कर दिया। ओके, एंड थर्ड पॉइंट आ जाता है extinction on termination of necessity. For example जैसे कि क्या होती है, इसको हम लोग एग्जाम्पल के Through समझते हैं। जो डोमिनेंट हेरिटेज होती है, तो उसमें जो है एक ही वे होता है, परंतु वो भी पड़ोस के द्वारा क्या किया जाता है, परचेज कर लिया जाता है, तो उसे जो है जो वैकल्पिक जो वे है उसे उपलब्ध हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा कि आपका जो है नेसेसिटी के हिसाब से जो है आपका जो है जो ईजमेंट है वो टर्मिनेशन हो जाएगा। एंड सेकंड जो पॉइंट आ जाता है रिवोकेशन। रिवोकेशन को है सेक्शन 39 में बताया गया है। रिवोकेशन जैसे कि फॉर एग्जांपल इसको मैं आपको डायग्राम के माध्यम से समझाऊंगी। जैसे जो है ए का लैंड रहता है, ए का लैंड रहता है, ओके, और बी के पास जो है बहुत सारी गाय रहती है, तो कहता है काव रहती है, ऑक्स रहती है, तो ए से कहता है कि तुम्हारे जो लैंड है उसमें बहुत हरी हरी घास उग रही है, तो मैं जो हूँ क्या मैं इस गाय को ये कर सकता हूँ, गाय को मैं इसमें चारा खिला सकता हूँ? तो बोलता है कि हाँ ठीक है, तुम चारा खिला सकते हो। तो क्या होती है कि बी को यहाँ पर राइट दे देता है कि तुम जो हो मेरी लैंड से चारा खिला सकते हो, मीन्स कि घास है उसको खिला सकते हो। लेकिन आगे आने वाले समय में ए क्या करता है, बी के गाय को खरीद लेता है। तो यहाँ पर क्या हो गया, ऑफकोर्स बी के गाय को खरीद लिया, तो ये जो इसको ईजमेंट का राइट मिला था वो तो ख़त्म ही हो गया, क्योंकि गाय तो उसकी हो गई। तो यहाँ पर ये विखंडित हो जाता है या फिर एग्जिस्टेंशन हो जाता है। ओके, एंड थर्ड पॉइंट आ जाता है बाय रिलीज। बाय रिलीज यहाँ पर बात करते हैं। बाय रिलीज जो बताया गया है सेक्शन 38 में, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि बहुत ही बिल्डिंग बड़ी बड़ी बनी हुई है और इसको जो है सनलाइट मिल रहा है, सनलाइट मिल रहा है। लेकिन अब क्या होता है कि इसके आगे एक और बड़ी बिल्डिंग बन जाती है। ओके, इसके आगे एक और बड़ी बिल्डिंग बन जाती है, तो ऑफकोर्स जो सनलाइट है अब ये जो है ये बिल्डिंग जो है छेक लेगा, ये बिल्डिंग क्या कर लिया, घेर लिया। तो इस बिल्डिंग को क्या होगी कि सनलाइट नहीं मिलेगी। तो यहाँ पर बाय रिलीज मीन्स की निर्मोचन के द्वारा क्या होती है कि आपका जो है ईजमेंट जो है ख़त्म हो जाता है, या फिर आपका जो जिसे हम कह सकते हैं कि एक्सटिंक्शन जो है ख़त्म हो जाता है, या फिर ईजमेंट जो है ख़त्म हो जाता है। ओके, एंड फोर्थ जो पॉइंट फोर्थ पॉइंट है कि बाय नॉन इंजॉयमेंट। जैसे कि सेक्शन 47 में ये चीज़ बात बताई गई है कि जैसे कि कोई भी लैंड है या फिर कोई भी चीज़ है, हाउस है या फिर कोई भी चीज़ अगर आप ईजमेंट के लिए उपयोग कर रहे हैं तो 20 ईयर तक यूज़ ना करने, 20 ईयर या 20 ईयर से अधिक अगर यूज़ नहीं करते हैं तो ईजमेंट जो है आपका ख़त्म हो जाएगा। यहाँ क्लियर है आपको, सेक्शन 47 में ये बताया गया है। एंड फिफ्थ पॉइंट आ जाता है यूजलेस ईजमेंट, सेक्शन 42 में बताया गया है। यूजलेस ईजमेंट में जैसे कि ये आप देख रहे होंगे कि ये बिल्डिंग तो नहीं है लेकिन हाउस है, ये हाउस है और हाउस जो है बी डॉक्टर को दिया गया है। क्या होती है, बी डॉक्टर को दिया गया है कि जो है कि तुम जो है अपना क्लिनिक जो है इसमें चला सकते हो। लेकिन क्या होती है कि 60 ईयर से एबव हो जाता है, 60 ईयर से एबव हो जाता है डॉक्टर और वो जो है रिटायर्ड हो जाता है, रिटायर्ड हो जाता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि यूजलेस मीन्स कि आपका जो है उपयोग बंद हो गया। ओके, तो ये आपका सेक्शन 42 में बताया गया है कि अनुपयोगी हो जाने पर आपका ईजमेंट जो है ख़त्म हो जाता है। एंड 6 पॉइंट आता है by permanent change in dominant heritage. Section 43 में क्या बताया गया है, सेक्शन 43 में बताया गया है कि जैसे कि यहाँ पर हम लोग एग्जाम्पल से समझते हैं। यहाँ देखिए, आपको पता है कि ये ए के लैंड है, ये बी की लैंड है। ये क्या होती है, यहाँ पर रास्ता है। तो क्या बोलता है, बी जो है ईजमेंट के लिए ए का जो है थोड़ा सा ज़मीन मांग लेता है और यहाँ पे रोड के लिए राइट ऑफ वे इस्तेमाल करने के लिए ये इस्तेमाल करता है, यूज़ करता है। लेकिन क्या होती है, आगे आने वाले समय में इधर साइड से एक रोड हो जाती है, इधर साइड से राइट ऑफ वे हो जाता है। तो अब क्या है कि यहाँ पर जो है परमानेंट चेंज हो गया, तो ए को ईजमेंट देने की कोई ज़रूरत नहीं है, मीन्स की डोमिनेंट हेरिटेज क्या हो गया, चेंज हो गया। तो इधर साइड से रोड हो गया तो आपको इसको इधर से ईजमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है, इसीलिए ये जो है परमानेंट चेंज हो गया, जिसकी वजह से आपका जो है एक्सटिंक्शन हो जाता है ईजमेंट का। एंड सेवेंथ पॉइंट हो जाता है on permanent alteration of servient heritage by superior force. Section 44 में बताया गया है। सेक्शन 44 में यही चीज़ बोला गया है कि जैसे कि कुछ ऐसी शक्तियाँ हो जाती है, जैसे कि क्या हो जाता है कि आपका एक मकान है, ओके, मकान है मीन्स हाउस है। अब क्या हो जाती है कि आप जो है दूसरे के लैंड का उपयोग कर रहे हैं, दूसरे के लैंड का उपयोग कर रहे हैं, और क्या होती है कि एक बैग से बारिश होती है, बहुत तेज़ तेज़ बारिश होती है और आपका जो है मकान जो है क्या होता है, मकान ढह जाता है या फिर ये जो आपका लैंड है, लैंड जो है नदी में तब्दील हो जाता है। तो यहाँ पर नदी में जब तब्दील हो गया तो सर्विएंट हेरिटेज क्या हो गया, सुपीरियर फोर्स के कारण वो जो है परमानेंट अल्टरेशन हो गया, तो जिसकी वजह से आप जो है इस तरीके से भी आपका ईजमेंट जो है एक्सटिंक्शन हो जाएगा, मीन्स की समापन हो जाएगा। एंड 8 पॉइंट हो जाता है एसेसरी राइट्स। यहाँ पर बोलता है सेक्शन 45 में क्या बताया गया है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि यहाँ पर डोमिनेंट हेरिटेज है और यहाँ पर सर्विएंट हेरिटेज है। क्या हो जाती है कि जो सर्विएंट हेरिटेज है या फिर डोमिनेंट हेरिटेज है, किसी क्या हो जाती है, किसी भी संपत्ति का क्या हो जाता है, विनाश हो जाता है, किसी भी संपत्ति जो है ख़त्म हो जाती है या फिर कह सकते हैं कि इंफ्रैक्शन हो जाता है, कटाव हो जाता है। जैसे कि नदी कभी क्या हो जाती है कि कभी बहुत तेज़ बारिश होती है जिसकी वजह से इंफ्रैक्शन हो गया, कटाव हो गया, अतिक्रमण हो गया, तो आप समझ सकते हो कि क्या हो जाएगा कि आपका जो है संपत्ति का विनाश हो जाता है। दोनों में से कोई भी संपत्ति है उसका विनाश हो गया तो आपका जो इजमेंट्री राइट्स हो जाता है वो ख़त्म हो जाता है, समापन हो जाता है। अब यहाँ पर 9 पॉइंट आ जाता है बाय यूनिटी ऑफ ओनरशिप। ये आपका सेक्शन 46 में बताया गया है। यूनिटी ऑफ ओनरशिप मीन्स कि जो आपका डोमिनेंट हेरिटेज है एंड आपके जो सर्विएंट हेरिटेज है वो क्या हो जाता है कि वो एक हो जाते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि ए जो है, ए क्या होती है, ए के पास एक फील्ड रहता है, सॉरी बी के पास एक फील्ड रहती है और ए की एक हाउस रहती है। और वो क्या करता है कि क्या करता है, ए जो है सी को अपना हाउस जो है मॉर्गेज कर देता है, सी को अपना हाउस मॉर्गेज कर देता है। क्या करता है, सी को अपना हाउस मॉर्गेज कर देता है ए। फिर क्या करता है कि ये सी जो है क्या करता है कि इस हाउस को जो है ख़रीद लेता है, इस हाउस को ख़रीद लेता है और इसके बाद में बी तो है इसकी फील्ड रहती ही रहती है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि यहाँ पर जो दोनों ओनर हैं या फिर हम कह सकते हैं कि दोनों जो प्रॉपर्टी है वो दोनों प्रॉपर्टी का एक ही ओनर बन जाता है। तो आप समझ रहे हो कि जो डोमिनेंट हेरिटेज है या फिर कह सकते हैं कि डोमिनेंट ओनर जो है या फिर सर्विएंट ओनर है, दोनों एक ही हो जाते हैं। यूनिटी ऑफ ओनरशिप यही देखिए ना, आपको समझ में आ जाएगा। तो आपका जो है क्या हो जाएगा कि आपका जो है ईजमेंट जो है एक्सटिंक्शन हो जाएगा, मीन्स कि समापन हो जाएगा। ये आपके 9 पॉइंट दिए हुए हैं। I think आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। एंड मेरी मेहनत को अप्रिसिएट करें एंड कम से कम कमेंट के Through मुझे बोला करें कि हाँ मैम आपके द्वारा जो है अच्छा कार्य किया जा रहा है, इसी प्रकार हम लोग को एग्ज़ाम में पास कराते रहें। एंड और भी मैं बहुत सारी चीज़ों को डिस्कशन करूँगी आगे आने वाली वीडियो में। एंड कम से कम अप्रिसिएट करने के लिए लाइक एंड कमेंट ज़रूर करें एंड सब्सक्राइब करने के लिए इसलिए नहीं बोलूँगी क्योंकि मुझे पता है कि आप लॉ स्टूडेंट हो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करोगे। And don't forget to subscribe my channel. Till then bye bye, thank you.